हेलो फ्रेंड, मैं बता दूं आपको Vivo Y73 जो कि MTK port बना रहा है, बाकी कुछ शो नहीं कर रहा है। तो आजकल के Vivo में Y73 में बहुत प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं बता दूं कि उसको हमें सबसे पहले उसे फ्लैश करना है। फ्लैश करने के बाद भी हमारा सेट ऑन नहीं होता है। तो हमें ये दिक्कत आती है कि हमारे साथ भी यही कंडीशन हुआ, तो हमने उसको पहले रिपेयर माई से फ़ाइल डाउनलोड किया, फिर लेटेस्ट फ़ाइल, फिर उसको फ्लैश किया, लेकिन फ्लैश करने से हमारा काम नहीं बना। फिर हमने क्या किया कि फ्लैश से हमारा काम नहीं हुआ तो हमने उसको फॉर्मेट किया, इसी टूल से फॉर्मेट किया। वो मैं आगे आगे आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाना, ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड, ये वीडियो जो बनाया गया है वो Vivo Y73 पे बनाया गया है और इसे हमारा सॉल्यूशन भी हुआ है फ़ोन का। तो जो फ़ोन only MTK port बना रहा है तो उसमें क्या है कि सबसे पहले फ्लैश करना होता है उसको, और फ्लैश करने के बाद हम जब हमारा फ्लैशिंग ओके डन हो जाता है तो हम उसे फॉर्मेट करेंगे। फॉर्मेट करने के बाद सेट हमारा ऑन हो जाएगा, लेकिन ये हमने फॉर्मेट पे लगा दिया है, ये हमारा सेट कंप्लीट ही फॉर्मेट हो रहा है। इसके बाद क्या होगा कि हमारा IMEI number चला जाएगा और IMEI number नहीं आएगा उसमें। तो हम क्या करेंगे उसमें कि IMEI write करने के लिए RPMB file को चढ़ाना ज़रूरी होता है। तो मैं इसमें आपको आप IMEI number बताने का तरीका नहीं बताऊंगा क्योंकि वो अलीगल होता है। और आप यदि किसी बिना बिल के नंबर IMEI को आप रिपेयर करते हो तो वो कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है आपके ऊपर। तो मैं इसमें आपको ओनली RPMB right करना ही बताऊंगा, ना कि आपको IMEI repair करना बताऊंगा। तो हमें आर आर पी एम बी की फ़ाइल को राइट करना है। राइट करने के बाद जो तरीका है I am I repair करने का, उस तरीके से I am I repair आप इसी फ़ोन का, जिस फ़ोन का आपका आपके पास बिल है, डब्बा है, उसी सेट का आप I M I number repair करेंगे। और मैं बता दूं कि ये Vivo का Y73 जिसमें बहुत प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो।